हेलो स्टूडेंट्स, हिंदी में हम अभी फोर्थ चैप्टर करेंगे जिसका नाम है कर्मयोगी लाल बहादुर शास्त्री। अभी इनके लेखक है शंकर दयाल शर्मा। हम थोड़ा इनके बारे में जान लेंगे। भारत के नौवें राष्ट्रपति श्री शंकर दयाल शर्मा का जन्म भोपाल यानी कि मध्य प्रदेश में हुआ था। शंकर दयाल शर्मा हमारे नौवें राष्ट्रपति थे। आपकी आरंभिक शिक्षा मध्य प्रदेश में हुई। आगे की पढ़ाई आपने क्रमशः आगरा, इलाहाबाद तथा लखनऊ विश्वविद्यालय में की तथा M A L L B की उपाधियाँ प्राप्त की। बाद में कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में पीएचडी की उपाधि अर्जित की और वहीं पर एक वर्ष तक प्रवक्ता रहे। तत्पश्चात भारत लौटकर आप राजनीति में सक्रिय हुए। विधायक और सांसद के रूप में आरंभ हुई आपकी राजनीति की यात्रा राज्यपाल, उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति के सर्वोच्च पद पर जाकर समाप्त हुई। हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में आपने अनेक पुस्तकें लिखी, जिनमें से कुछ इस प्रकार है: देशमणि, हमारे पथ प्रदर्शक, प्रतिष्ठित भारतीय तथा हमारे चिंतन की मूलधारा। कर्मयोगी लाल बहादुर शास्त्री रेखा चित्र में लेखक शास्त्री जी के व्यक्तित्व का विश्लेषण करते हुए निष्कर्ष प्रस्तुत करते हैं कि अपनी कर्मठता के गुण के कारण लाल बहादुर शास्त्री एक अति सामान्य परिवार से उठकर देश के प्रधानमंत्री पद तक पहुंचे। वे कर्म को ही ईश्वर मानते थे। कर्म के प्रति अटल आस्था एवं संपूर्ण समर्पण उनके जीवन विकास का मूलधार था। लाल बहादुर शास्त्री हमारे प्रधानमंत्री थे और वो कर्म को ही सब कुछ मानते थे। इस इकाई में समाविष्ट मूल्य समर्पण भावना, कर्तव्य निष्ठता और कर्मठता और सेवा, ये चार टॉपिक का इसमें वर्णन किया है। समर्पण की भावना, कर्तव्य निष्ठा, कर्मठता और सेवा। हाँ, तो ये कर्मयोगी इनका उपनाम मिला है क्योंकि वो कर्म को ही सब कुछ मानते थे, इसलिए। तो चलो अभी हम आगे लेसन पढ़ेंगे। शास्त्री जी के नाम के साथ कर्मयोगी विशेषण जोड़ना बिल्कुल उपयुक्त है। मतलब ये एक विशेषण जोड़ा है कर्मयोगी, वो उपयुक्त है यानी कि बहुत एकदम सही है, क्योंकि मुझे तो उनका सारा जीवन कर्म से भरा हुआ मालूम पड़ता है। कर्म यानी कि काम करना, उन्होंने पूरी जिंदगी काम ही किया है ऐसा। शास्त्री जी सामान्य परिवार से ऊपर उठकर देश के प्रधानमंत्री के जिस महत्वपूर्ण पद तक पहुंचे, उसका सरद उसका रहस्य उनके कर्मयोगी होने में ही छिपा हुआ है। हाँ, मतलब एक सामान्य परिवार में इनका जन्म हुआ था और वहाँ से लेकर वो देश के प्रधानमंत्री बने। तब तक की जो उनकी सफ़र थी हाँ तो उसका श्रेय है, वो उनकी कर्मठा को दिया जाता है, यानी कि मेहनत को दिया जाता है। वे उन लोगों में भी नहीं थे जो भाग्य पर भरोसा रख के, करके बैठे रहते और अचानक कभी सफलता मिल जाती है, बल्कि वे उन लोगों में से थे जिनको अपनी हथेली की लकीरों के बजाय अपने चिंतन और कर्म की शक्ति पर अधिक भरोसा होता है और वे क्रमशः अपने जीवन का रास्ता बनाते हुए आगे बढ़ते हैं। क्या कहते हैं? कई लोग ऐसे होते हैं जो भाग्य पर के हमारे भाग्य में जो लिखा होगा वो होगा, लेकिन शास्त्री जी ऐसे लोगों में से नहीं थे। हुँ? वो अपने चिंतन, कर्म और शक्ति पर ही ज़्यादा भरोसा करते थे। अपने जीवन का रास्ता बताते हुए आगे बढ़ते थे। फिर वो शास्त्री जी के लिए कर्म ही ईश्वर था और इसके प्रति बिना किसी फल की आशा किए संपूर्ण भाव से समर्पित रहते थे। हुँ? हमें गीता में है कि कर्म करो, फल की आशा मत रखो। तो शास्त्री जी ने यही श्लोक को ध्यान में रखते हुए, केंद्र में रखते हुए काम, उन कर्म को ही सब कुछ माना। मतलब उन्होंने कभी ऐसा नहीं सोचा कि मैं ये काम करूँगा तो इसका ये फल मिलेगा, सिर्फ काम ही किया है उन्होंने और काम में वो अपने आप को समर्पित कर दिया था। यहाँ तक कि जब भी उन्हें फल की प्राप्ति के अवसर मिले तब भी उन्होंने उस और हमेशा उपेक्षित दृष्टि ही रखी। हाँ, मतलब जब भी उनको फल मिला तब भी इतने ज़्यादा उत्साहित नहीं हुए। उनका जीवन दर्शन गीता के निष्काम कर्मयोगी का प्रतिरूप था। इसलिए मैं समझता हूँ कि उन्हें केवल कर्मयोगी की बजाय निष्काम कर्मयोगी कहना कहीं अधिक उपयुक्त होगा। मतलब निष्काम मतलब बिना किसी का स्वार्थ के। गीता के इस जैसे मैंने बताया कि श्लोक को ही के केंद्र में रखकर उन्होंने हमेशा काम किया। निष्काम मतलब किसी की अपेक्षा, किसी फल की अपेक्षा रखे बिना, वो इसलिए उनको निष्काम कर्मयोगी का उपनाम अगर दिया होता ना तो वो भी सही होता, ऐसा शास्त्री जी का कहना है। क्योंकि उन्हें कभी भी फल प्राप्ति के अवसर मिले ना तभी भी उन्होंने ऐसी उसी आशा से काम नहीं किया कि मुझे ये फल प्राप्त होगा तो ही मैं ये काम करूँगा। इसलिए उसको निष्काम कर्म कर्मयोगी कहना आ, सही रहेगा, ऐसा शंकर दयाल शर्मा का मानना है। अपने उद्देश्य के प्रति दृढ़ आस्था, उस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए कर्म का भाव तथा उस कर्म के प्रति संपूर्ण समर्पण, ये तीन बातें मुझे उनके संपूर्ण चरित्र तथा जीवन दर्शन में दिखाई देती है। मतलब क्या कहते हैं कि जो शास्त्री जी क्या करते थे, अपने उद्देश्य के प्रति दृढ़ आस्था रखे थे। मतलब उन्होंने एक ध्येय फिक्स फिक्स कर दिया कि मुझे ये काम करना है, तो फिर उसके प्रति एक आस्था ही रखते थे कि हो ही जाएगा। फिर उस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए कर्पा कर्म का भाव रखते थे, मतलब काम में उसके लिए जितनी मेहनत करनी होगी वो करने के तैयार थे। फिर उसके प्रति पूर्ण संपूर्ण रूप से वो समर्पित थे उनके ऊपर। हाँ, फिर ये तीन बातें शर्मा जी को पसंद, उनको दिखाई पड़ती थी। अपने एक भाषण में उन्होंने कि इसी तरह के विचार व्यक्त किए हुए कहा था कि यहाँ तक कि भले ही आप राजनीतिक क्षेत्र या सामाजिक क्षेत्र या किसी अन्य क्षेत्र में कार्य करते हैं, यदि आप उसमें सफल होना चाहते हैं, अपने दायित्वों की पूरी तरह से निर्वाह करना चाहते हैं, तो आपके कार्य और समर्पण तथा भक्ति और कर्म के समन्वय होना चाहिए। समन्वय यानी कि उनका मेल होना चाहिए। उन वहाँ तक कि उन्होंने अपने एक भाषण में क्या कहा था कि भले ही आप राजनीतिक क्षेत्र या सामाजिक क्षेत्र या तो किसी और चाहे किसी भी क्षेत्र में हम कार्य करना चाहे, लेकिन हम जिस क्षेत्र में सफल होना चाहते हैं उसमें अपने दायित्वों को पूरी तरह से निर्वाह करना चाहते हैं, तो हमें उसमें अपने कार्य और समर्पण तथा भक्ति और कर्म में समन्वय होना चाहिए। मतलब सिर्फ काम करना है उस हिसाब से नहीं, ये सब बातें उसमें मेल होनी चाहिए, सभी बातों में मेल मेल मिलाप होना चाहिए। मैं शास्त्री जी की सफलता का रहस्य उनके इसी महत्वपूर्ण चिंतन में मानता हूँ। साथ ही ये भी मानता हूँ कि किसी भी व्यक्ति, समाज और देश के विकास का रहस्य इसी भक्ति और कर्म के सिद्धांत में निहित है। क्या कहते हैं कि शर्मा जी भी कहते हैं कि शास्त्री जी की सफलता का रहस्य महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चिंतन में वो मानते हैं। साथ में ही मानते थे कि किसी भी व्यक्ति, समाज और देश के विकास का रहस्य इसी भक्ति और कर्म के सिद्धांत में ही निहित है। मतलब उस लास्ट में यही आता है कि कर्म करो, उसके प्रति भक्ति भाव रखो और उसका आप आपको जो फल मिलता है वो फल प्राप्त करने के लिए तैयार हो। ज़्यादा अपेक्षाएँ नहीं रखनी चाहिए।
शास्त्री जी का संपूर्ण जीवन श्रम, सेवा, सादगी और समर्पण का अनुपम उदाहरण है। हम्म, मतलब उन्होंने श्रम यानी कि मेहनत, सेवा यानी कि दूसरों के लिए काम करना, सादगी यानी कि उनका जो जीवन था वो संपूर्ण सादगी पूर्ण था, कोई भी उन, उन्होंने दिखावा नहीं करते थे। और समर्पण तो पूरा काम जो करना चाहते थे उसी काम में वो पूरे पूरे समर्पित हो जाते थे। साथ ही ये भी मानना हूँ, सॉरी, उनके ये गुण केवल उनके कार्यों और विचारों में ही अभिव्यक्त नहीं पाते थे, बल्कि उनका देखने से ही इन भावों का एहसास हो जाता था। मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ उनके काम और विचारों में देखता दिखाई देता था, लेकिन हम डायरेक्ट जो अगर शास्त्री जी को भी देखते थे ना, तो उनके हाव भाव से, उनके रहन सहन से, उनके बातचीत से हमें उनके सारे ये भाव देखने का एहसास होता था। उनके अपने व्यक्तित्व में विचारों का अनोखा समन्वय था। वे जो कुछ भी करते थे वही करते, कहते थे वही करते थे। हाँ, वो जो सोचते थे वो कहते थे और जो कहते थे वही काम वो करके दिखाते थे। वो जो कुछ भी करते थे वह एकमात्र राष्ट्र लाभ की भावना से प्रेरित होकर करते थे। राष्ट्र यानी कि हमारे देश, अगर जो कुछ भी वो करते हैं तो वो देश को फायदा होता है कि नहीं, देश को लाभ होता है कि नहीं, उसी भावना से प्रेरित होकर ये काम करते थे। मुझे लगता है कि यह उनके चरित्र की एक बहुत बड़ी विशेषता थी, जिसके कारण देशवासी उन पर इतना अधिक विश्वास करते थे और उन्हें चाहते भी थे। पंडित नेहरू की समृद्ध राजनीतिक विरासत में विरासत को संभालना और उसे आगे ले जाने का काम कम कठिन नहीं था। हुँ? मतलब नेहरू जी के बाद जो अगर प्रधानमंत्री थे तो वो थे हमारे लाल बहादुर शास्त्री। तो देशवासी उनके इसी व्यवहार के कारण, ऐसी भावना के कारण ही उनके ऊपर विश्वास करते थे, क्योंकि नेहरू जी का जो समृद्ध राजनीतिक जो विरासत थी उनको संभालनी थी और वो भी कम मुश्किल नहीं थी, ऐसे मतलब मुश्किलों से भरी थी। लेकिन देश ने उस समय यह साफ साफ देखा कि उसे संभालने की ताकत शास्त्री जी में ही है और शास्त्री जी ने अपने निर्मल चरित्र और दृढ़ संकल्प शक्ति द्वारा देश का इस आकांक्षा को पूरा किया। तभी देशवासी को पता था कि नेहरू जी के बाद अगर कोई प्रधानमंत्री के लिए कैपेबल है या तो सही आदमी है तो वो है लाल बहादुर शास्त्री। और शास्त्री जी ने देश के लोगों की इस भावना को, इस इच्छा को और विश्वास को हाँ, पूरा किया। उन्होंने अपने निर्मल चरित्र और दृढ़ संकल्प और शक्ति द्वारा देश की इस आकांक्षा को पूरा किया। स्टूडेंट, लेसन का एक पार्ट यहाँ पे पूरा होता है। दूसरा पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। हाँ, आप आगे का लेसन पढ़ोगे तो अच्छा लगेगा, ठीक है। अस्तु।